अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज़ होंगी, क्या आपकी एनर्जीज़ होंगी, कैसे छोटी छोटी सी चीज़ों का ख्याल रख के आप मार्च मंथ में अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी आपकी रीडिंग शुरू करते हैं। चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2023 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं वर्गोज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द मून रिवर्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में एक कन्फ्यूजन, एक फियर, एक इनसिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे हो सकता है कि कुछ वर्गोज लिटरली डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं। आपको समझ में नहीं आ रहा कि भाई इस सिचुएशन में आप क्या करें, क्या डायरेक्शन लें, क्या आपका कोर्स ऑफ एक्शन होना चाहिए। और फिर से देखिए एक फियर, एक इनसिक्योरिटी महसूस करते हुए दिख रहे हैं। सब वर्गोज के लिए यहाँ पे डिफरेंट रीजंस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए अगर हम देखें तो द मून के नीचे कंपैटिबिलिटी का कार्ड कहता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि आपके और आपके Partner के बीच में वो कंपैटिबिलिटी नहीं है, वो एक अंडरस्टैंडिंग नहीं है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप दोनों की बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी है, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस कहीं इस Relationship को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और इसलिए आप थोड़ा सा परेशान, थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं। फिर से एक बारी क्लियर कर देती हूँ, कुछ के लिए हो सकता है कि कंपैटिबिलिटी नहीं आप अपने Partner के साथ महसूस कर रहे हैं, इसलिए आप परेशान हो रहे हैं, इसलिए एक फियर, एक इनसिक्योरिटी है। होता है ना, हमें लगता है कि भाई पूरी ज़िंदगी कैसे आगे गुजरेगी अगर अभी ही ये यू नो अंडरस्टैंडिंग नहीं एक दूसरे के साथ रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन कहीं सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सपोर्ट नहीं कर रहे हैं इस Relationship को और इसलिए यू नो आप डर रहे हैं कि भाई आगे अगर आप बढ़ें इस Relationship से तो फिर किसी दूसरे इंसान के साथ इस लेवल की कंपैटिबिलिटी होगी या नहीं होगी। दोनों ही सिनारियों में कहीं मिड मार्च में एक डिस्टेंस आप करना चाह रहे हैं या फिर एक डिस्टेंस आपकी तरफ से आता हुआ दिख रहा है। ये फिर से मैं कहूँगी सब वर्गोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि ट्रैवल आपको करना पड़ रहा है या फिर इंटेंशनली आप ट्रैवल कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि relocation, change of place, change of residence, या फिर से देखिए किसी भी तरीके के चेंजेस या तो आपके पर्सनल फ्रंट में आ रहे हैं जो कि इस Relationship में एक डिस्टेंस लेकर आ रहे हैं, या फिर डेलिबरेटली यू नो आप एक डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, आप थोड़ा सा चीज़ों से, लोगों से, अपने Partner से या फिर अगेन किसी भी चीज़ से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए देखिए इनर पीस का कार्ड कहता है कि या तो ऐसा करके बहुत एक पीस, बहुत एक सुकून आप मिड मार्च में महसूस कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि शायद आप थोड़ा सा आगे बढ़ जाएंगे, थोड़ा सा किसी सिचुएशन से, सर्कमस्टांसेस से, कुछ के लिए हो सकता है कि Partner से टेम्परेरीली एक डिस्टेंस करेंगे, बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे। ये देखिए कुछ के लिए हो सकता है, या फिर किसी भी तरीके से आपकी तरफ से एक डिस्टेंस रहेगा तो एक पीस, एक सुकून आप खुद के लिए ला पाएंगे। लेकिन देखिए एंड मार्च के लिए यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप स्टक महसूस कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए मैं आपको ये भी कह सकती हूँ कि आपने एक मूवमेंट करना तो चाहा, आपने मिड मार्च में आगे बढ़ना तो चाहा, और हो सकता है कि फिजिकल लेवल पे कुछ वर्गोज आगे बढ़े भी, लेकिन मेंटली इमोशनली कहीं आप अपने Partner से मूव ऑन नहीं कर पाए, या फिर बहुत ज़्यादा again you know mentally emotionally distance नहीं कर पाए, या फिर देखिए होता है ना कभी-कभी हम डिस्टेंस कर लेते हैं लेकिन बहुत स्टक महसूस करते हैं। तो देखिए कुछ ऐसी सी एनर्जीज रह रही हैं जहाँ पे मूव ऑन करके भी मूव ऑन नहीं कुछ चीज़ों से आप कर पा रहे हैं, एक मूवमेंट करने के बावजूद भी एक स्टक फीलिंग आप महसूस कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए फॉरगिवनेस का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या फिर अदरवाइज़ भी अगर पीछे कुछ भी इश्यूज़, मसले रहे या फिर कोई गलती आपसे हुई, आपके Partner से हुई, तो आप या तो माफ़ी मांगना चाह रहे हैं या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई वो माफ़ी मांगे आपसे और चीज़ें रिजॉल्व हों, चीज़ें ठीक हों। तो कहीं देखिए जो भी एनर्जीज़ रहें एंड मार्च में आप फॉरगिवनेस, माफ़ी देने पे, माफ़ी मांगने पे, माफ़ी चाहने पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और ये भी एक रीज़न कुछ वर्गोस के लिए स्पेसिफिकली स्टक एनर्जीज़ का रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं वर्गोस की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड हैं the silver waterfall and six of pentacles. देखिए सिल्वर वाटरफॉल के कार्ड को I don't know आप कितना देख पा रहे हैं, बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं, रेनबो है और खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें हैं जिसकी फॉल हो रही है। और ये कार्ड कहीं कहता है कि आपके Partner बहुत हो सकता है गिविंग कुछ टाइम से या मार्च स्टार्टिंग में रह रहे हैं। कहीं सिक्स ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी गिविंग वाली एनर्जीज की बात करता है। हो सकता है किसी चीज़ के लिए वो आपको बहुत कन्विंस कर रहे हैं, बहुत मना रहे हैं, या ये भी हो सकता है कि देखिए वो आपसे कुछ उम्मीदें रख रहे हैं, कुछ एक्सपेक्टेशंस रख रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे ब्रॉडर लेवल के लिए अगेन आपके Partner की काफ़ी गिविंग एनर्जीज रह रही हैं और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि काफ़ी किसी चीज़ को लेकर कन्विंस आपको कर रहे हैं। यहाँ पे अबंडेंस का कार्ड भी कहता है कि बेइंतहा प्यार, मोहब्बत आपके लिए महसूस कर रहे हैं। उनको ऐसे लग रहा है कि वो क्या करें जिससे कि ये Relationship ठीक हो जाए, बेटर हो जाए। और बहुत एक अगेन मैं कहूँगी इस Relationship को लेकर, आपको लेकर अबंडेंट एनर्जीज उनकी तरफ से रह रही हैं, बहुत आपके लिए करना चाह रहे हैं। कुछ वर्गोस के Partner के लिए हो सकता है कि आपको वर्गोस इतना नहीं उनकी तरफ से नज़र आ रहा है, लेकिन डीपर लेवल के लिए कहीं उनकी ऐसी ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ वर्गोस के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner की इन्हीं एनर्जीज को देख पा रहे हैं, महसूस कर पा रहे हैं। जो भी हो, देखिए सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल भी आपके Partner कहीं मिड मार्च में होते हुए दिख रहे हैं। इसके लिए देखिए सब वर्गोस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, या मैं कहूँगी सब वर्गोस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन वर्गोस अगर मैं कार्ड्स देखूं तो कहीं आपकी एनर्जीज नहीं बहुत ज़्यादा एक लविंग केयरिंग वाली रह रही हैं, या फिर एक फियर है, इनसिक्योरिटी है, उस तरीके से आपके एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं रह रहे हैं। और ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है कि आपके Partner कहीं बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। और देखिए उनके लिए हमने देखा भी कि वो बहुत एक गिविंग एनर्जीज़ में हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर सामने वाला दे रहा है, उसको आपकी तरफ से उस तरीके का रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, तो वो इमोशनल सेंटिमेंटल तो होगा ही होगा। और देखिए एंड मार्च के लिए भी यहाँ पे maturity and queen of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आपके Partner बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, सॉल्व करना चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली या तो एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए अगर वो बोल्डली करेजियसली एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं तो कुछ ओवर ही उनकी ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। और कुछ वर्गोस के Partner के लिए हो सकता है कि ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, या फिर कुछ के लिए हो सकता है कि लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं। तो कहीं देखिए उनकी एनर्जीज में स्पेसिफिकली एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट से रिलेटेड एंड मार्च में कहीं बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए वो बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं।
और अब देखते हैं वर्गोस की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो मार्च मंथ के लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है टू ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक डिस्टेंस की बात करता है जो कि कुछ टाइम से या फिर मार्च स्टार्टिंग में आप लोगों के बीच में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए ये जनरल रीडिंग होती है तो ये डिस्टेंस सब वर्गोज और उनके Partner के लिए डिफर कर सकता है। कुछ के लिए फिजिकल लेवल पे हो सकता है, कुछ के लिए मेंटल लेवल पे, इमोशनल लेवल पे हो सकता है, और देखिए किसी की भी तरफ से हो सकता है, किसी भी वजह से हो सकता है। लेकिन यहाँ पे वर्गोज आपके लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आपकी तरफ से ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि ब्रेकअप हो रहा है या फिर कोई बड़ा मसला हो रहा है, ये मंथली रीडिंग है तो छोटा मोटा इश्यूज, छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। छोटा मोटा सा अगेन मैं कहूँगी डिस्टेंस कहीं मिड मार्च में या मार्च मंथ में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए डीपर लेवल के लिए स्पिरिचुअल मैच्योरिटी का कार्ड कहता है कि जो भी सरफेस लेवल पे इश्यूज, मसले हो रहे हैं या फिर किसी भी लेवल पे एक दूरी डिस्टेंस रह रहा है, आप दोनों ही मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं और एक दूसरे के व्यूज़ को, एक दूसरे की इमोशंस को, फीलिंग्स को समझना चाह रहे हैं, लेकिन देखिए समझ नहीं रहे हैं। और कहीं आपके Partner की तरफ से एक मैच्योर एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही है वर्गोज। आप कहीं उतना मैच्योरिटी के साथ शायद चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। एंड देखिए मिड मार्च के लिए यहाँ पर टॉवर रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक सफोकेशन रह सकती है, एक घुटन आप दोनों महसूस कर सकते हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये मंथली रीडिंग है और मंथली रीडिंग में भी कहीं मिड मार्च के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, तो बियॉन्ड द पॉइंट आप परेशान ना हों। कैसे आप इन सफोकेटिंग एनर्जीज में से खुद को, अपने Partner को, इस Relationship को बाहर निकाल सकते हैं, उस पर ज़्यादा फोकस करें। इस कार्ड के हिसाब से कुछ लिमिटेशंस हैं, कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं जिनको ओवरकम करने की ज़रूरत है। ये सबके लिए अगेन डिफ़र करेगा, लेकिन वर्गोज मुझे ऐसे लगता है कि जो भी हम अचीव करना चाहते हैं उसके लिए सबसे बड़ी रिस्ट्रिक्शन, सबसे बड़ी लिमिटेशन हमारा थॉट प्रोसेस होता है, हमारे नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स होते हैं। तो आपको भी अगर ऐसा लगे वर्गोज तो ज़रूर इसको ओवरकम करने की कोशिश करें, इसको लेकर आप परेशान ना हों। और कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी एक घुटन, लिमिटेशन, रिस्ट्रिक्शन इस Relationship में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए रीपेरेंटिंग योरसेल्फ का कार्ड कहता है कि हो सकता है कि पुराने कुछ इश्यूज़ हैं, पुराने कुछ मसले हैं जिनको आप लोग हील नहीं कर रहे हैं, जिनको आप लोग डील नहीं कर रहे हैं, जो कहीं मिड मार्च में इस Relationship को अफेक्ट कर रहे हैं। तो अगर ऐसा भी पाएँ वर्गोज, ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें।
कुछ वर्गोज़ या फिर उनके Partner के लिए। फिर से कहूँगी पास्ट की कोई चीज़ हो सकती है, यहाँ पे पास्ट का कोई एक्सपीरियंस हो सकता है, पास्ट का कोई Relationship हो सकता है, चाइल्डहुड से रिलेटेड कोई इशू, कोई मसला हो सकता है जो कि आप लोगों के Relationship को अफेक्ट कर रहा है। तो फिर से अपने आप को रीपेरेंट करने की ज़रूरत है, फिर से you know चीज़ों को पॉजिटिवली डील करने की ज़रूरत है। या मैं नटशेल में ये भी कह सकती हूँ कि पुरानी चीज़ों को जो स्पेशली सर्व नहीं कर रही हैं, जिनकी वजह से प्रॉब्लम्स हो रही हैं, उनको लेट गो करने की ज़रूरत है। और देखिए कहीं आप दोनों इस चीज़ को शायद किसी लेवल पे समझ रहे हैं, लेकिन उस डायरेक्शन में उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि एंड मार्च के लिए यहाँ पे boundaries and five of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि आप दोनों ही अगेन वो लिमिटेशंस, वो रिस्ट्रिक्शंस को ओवरकम नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट और ज़्यादा बाउंड्रीज एक दूसरे के बीच में क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं या फिर क्रिएट हो रही हैं, जहाँ पे खुल के चीज़ों को नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, खुल के चीज़ों को नहीं कह रहे हैं, अगेन उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी एक दीवार सी आप दोनों you know अपने दोनों के बीच में महसूस कर रहे हैं या फिर क्रिएट कर रहे हैं, या फिर एक दीवार सी आप दोनों के बीच में रह रही है। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि सामने वाला निगलेक्ट कर रहा है, उतना अटेंशन नहीं दे रहा है, उतना लव, उतना प्यार, उतनी मोहब्बत नहीं एक्सप्रेस कर रहा है, और कहीं एक अकेलापन या तो आप दोनों, आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन रह रहा है, एक रिजेक्शन वाली एनर्जीज भी कहीं एंड मार्च में इस Relationship में रह रही हैं। कुछ वर्गोज़ और उनके Partner के लिए लिटरली हो सकता है वर्गोज़ या तो आप या फिर आपके Partner सोशल मीडिया पे एक दूसरे को ब्लॉक कर रहे हैं। तो ये था वर्गोज़ आप लोगों के लिए मार्च 2023 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।